चत्तीजगर लेटस्ट न्यूज अपडेट में स्वागत है दोस्तों तो इस समय की बड़ी खबर सामने आई है बच्चियां ले जाते महिला को पकड़ा तो हुई अर्धनग्न लोगों ने रोका तो बीच सड़क करने लगी अशलील हरकत सीसी टीवी में कैध हुई घटना सरगुजा जिले के भट्टी रोड इलाके में बच्चा चोरी के शक में एक महिला को लोगों ने पकड़ लिया महिला दो बच्चों को बहलाने फुसलाने की कोशिश कर रही थी जब वो एक बच्ची को अपने साथ ले जाने लगी तो वो घबरा कर रोने लगी इधर जब आसपास के लोगों ने जब ये देखा तो उसे पकड़ लिया लोगों के विरोध करने पर वो बीच सड़क पर अशलील हरकत करने लगी और अपनी साड़ी उतारने लगी अर्धनाग्न महिला को लोगों ने रोका और कोत्वाली थाना पुलिस को सूचना दी मौके पर पहुची कोत्वाली थाना पुलिस उसे पकड़ कर साथ ले गई ये पूरी घटना CCTV कैमरे में कैद हो गई है CCTV फुटेज में महिला को बच्चीयों को बरगलाते, अपने साथ ले जाते और लोगों के विरोध पर अपनी साड़ी उपर उठाते साफ देखा जा सकता है पूचताच में दोनों बच्चों ने बताया कि वो महिला ओने टौफी बिसकिट का लालच दे रही थी और अपने साथ चलने को कह रही थी इधर ASP विवेक शुकला ने कहा कि आरोपी महिला का नाम प्रमिला सिंग 36 वर्ष है वो अपने पती का नाम प्रदीप सिंग बता रही है महिला ने पूचताच में अपना मायका जश्पुर और ससुराल लुंडरा सरगुजा बता रही है ASP विवेक शुकला ने कहा कि फिलहाल आरोपी महिला प्रमिला से पूचताच की जा रही है वो कहीं मानसिक रूप से बीमार तो नहीं है ये भी जाच चल रही है साथ ही उसके परिवार में कौन-कौन है वो बच्चा चोरी के किसी गैंग से तालुक रखती है या नहीं या उसका पहले से कोई आपराधिक रिकॉर्ड रहा है या नहीं ये भी पता लगाने की कोशिश की जा रही है उन्होंने कहा कि उसके बच्चे और उसकी पारिवारिक प्रिष्ट भूमी का भी पता लगाया जा रहा है